हाई गाइस तो आज है दे ट्वेंटी टू और वेट लोस जानी तो नहीं बोल सकते हैं आज तो सही मैं मेरी गड़बर हो गई ती मैं आपको दिखाती हूँ आगे तेकि कोशिच मैंने की है कि मैं अच्छा कर पाऊं तो सुबह ओड के मैंने ची आसीट्स पीली थे मुझे का करें आप लगों को पढ़ता है तो मैं यह सारे नहीं खाने वारी हूँ तो अच्छे से बैठे चपा चपा के खाने और आज था दस वी थी राम नौ मी के बाद दस वी आती ना तो आज चोटी चोटी जैसे बच्ची होती देख सकते हैं उसको खिला तो दस बजे खाना खि दिखाने की तो पूड़ी सबजी खीर यह सब बनाया था ठीक है लेकिन मैंने कभी मलब नहीं खाया था प्रशाद लिया था थोड़ा एक चमच और मैंने बनाया था जूस चुके बीट घाजर और कुकुमबर और टमाटर यह सब डालकर मैंने अच्छे से और लोकी डाली अच्छे से पीस लिया और इसको चांड लेना है अच्छे से ठीक है और हाँ इसमें आपको कोई नमक वगिरा एड नहीं करना है ऐसे ही पीना है बहुत जादा है आपको एनलजी भी फील होगी और आपकी स्किन ग्लो करेगी आपकी वेट लॉस में मदद करेगा ही करेगा लेकिन गाइस ऐसा नहीं सोचना है कि हम अभी के अभी स्लीम हो जाएंगे नहीं दी मोटिवेट नहीं होना है आपको बस हेल्दी खाना खाना है यहीं सोचना है जैसे हम हेल्दी लाइफस्टाइल में कनवर्ट होंगे न वेट अपने आप गिरेगा तो मैंने जैसे सारी ब करने में मुझे पता है कि अपने लिए अलग से खाना बनाना में कितना मतलब औरत को सोचना पड़ता है तक के मारे बिचारी मतलब ऐसा होता है कि नहीं लेकिन कभी-कभी कुछ-कुछ चीज़े बनाने लिए और दोपर में यह सारी चीज़े थी लेकिन मैंने अपने लिए जो बहुत अच्छे लगते हैं और टेस्टी तो होते ही है लेकिन कॉंप्रमाइज भी थोड़ा करना पड़ता है और वरना आज खीर पूरी सारी चीज़े थी लेकिन मैंने खीर लेती माताजी का प्रसाल और मैंने थोड़ा सा ये मूँ खाल लिए और इसके अंदर मैंने थो सब्जी रोटी भी खार सकते हैं लेकिन हेल्दी चीज खानी है वैसा सब्जी रोटी होता है लेकिन कही पार क्या होता है हमारा फेट लॉस नहीं हो पाता तो असकी वज़े से थोड़ा ड्यट चेंज करना पड़ता है तो मैं शायद अब ही दो-तीन दिन का ब्रेक लूंग और सारी चीज़े खार लिए उन्हों ने पूरी वगेडा सब कुछ बनाया था ठीक है और उसके बाद मैं शामकू चाय पी रही थी आज था हमारा योगा का प्रोग्राम थीक है तो मुझे पहुचना था वहाँ चार बजे तो ये देखी सकते हैं आप बापरे बाप और ये इतना अच्छी से मदब कर रहे थी इतने मेडल इसके पास पड़े हुए ना और आगे एक सांस्कुर्षिक डांस भी था है प्रशाद भी था तो पाउबाजी थी और पुलाओ था तो मैंने थोड़ा सा खाया था बहुत जादा भूक लगी लगी यहीं था आज का पूरे दिन का मेरा व्लॉग और डाइट भी थोड़ी बहुत आज गड़बर हुई है लेकि कोई बाट नहीं मैंने कोशिश की है मैं अच्छे से अच्छे कर पाऊँ और आख क्योंकि दॉपर में तो मैं से इस मुण की खाये थे लेंगे रात में थोड़ी गड़बर हो कहीं तो इसो की कभी कभी चलता है लेकिन अब मैं अच्छे से ध्यान रखोंगी और वापिस मैं चैलेंज लाऊंगी और मैं हार्ट चैलेंज लेने वाली हूं और यह है मेरे पूर अपने लिए ही चैलेंज रूँगी मैं क्योंकि मुझे वेट लॉस करना ही करना है तो थैंक्यू पूर वाचिंग एंड सब्सक्राब टूमोब